Hello everyone, this is Abhishek Rai and I welcome you all to your favorite YouTube channel Rai Educational. Rai Educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है मित्रों। मित्रों जैसा कि एग्ज़ाम का पैटर्न तो आप लोग देख ही रहे होंगे कि एग्ज़ाम का क्या इस समय रवैया चल रहा है। हाई कोर्ट में जो मैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में बातचीत कर रहा हूँ, तो मेरा क्या सोचना है, हम लोग कई दिन से इसी पे अपना टाइम लगाए हुए हैं, तो थोड़ा सा इंसान का कार्य है कि वो एक जगह स्टे होके ना रहे, वो निरंतर प्रयास करता रहे और कहीं ना कहीं अपने सर्वाइवल के लिए या कह सकते हैं अपने एम के लिए, अपने गोल के लिए आगे बढ़ता रहे, ठीक है। तो मैं इसी क्रम में आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए, उन मित्रों के लिए खासकर ये वीडियो है जो जिन्होंने बीटीसी किया है, नर्सरी टीचर्स ट्रेनिंग किया है, इसके अलावा कोई डिप्लोमा कोर्स किया है जो एक लिमिट तक वैलिड है, इसके बाद वो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। जैसे आपने बी बीटीसी किया है तो आप प्राइमरी के लिए एलिजिबल हैं, एनटीटी किया है तो आप नर्सरी टीचर्स के लिए एलिजिबल हैं। तो आप इसके अलावा ग्रोथ करना चाहते हैं अपने फ्यूचर को, अपने आप को कहाँ पे आप चाहते हैं, कहाँ पे आप स्टैंड होना चाहते हैं, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसकी है आपके लाइफ में। तो इसको मैंने देखते हुए, क्योंकि मेरा शुरू से एम रहता है वीडियोस को बनाने में, शुरू से जब से ये चैनल क्रिएट किया हूँ मैं आप लोगों के लिए, कि यूथ जो जनरेशन है जो टीचिंग से रिलेटेड है, वो उनका गोल होना चाहिए कि वो अपने आप को ऐसी जगह स्टेटस अपना मेंटेन करें, अपने आप को ऐसी जगह प्लेस्ड पाएँ फ्यूचर में जहाँ से वो सर्व कर सकें कंट्री के यूथ को, सोसाइटी के यूथ को एक अच्छी राह दिखाने के लिए। तो इन ये वीडियो माध्यम से मैं सभी मित्रों को जो ग्रेजुएट हैं या ग्रेजुएशन के लास्ट ईयर में हैं, उनका कंप्लीट होने वाला है, उनके लिए, जो पीजी इवन कर चुके हैं उनके लिए, या जिन्होंने बीटीसी, एनटीटी या कोई डिप्लोमा कोर्स कर लिया है टीचिंग से रिलेटेड, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वीडियो। तो मित्रों, BED प्रवेश परीक्षा 2019 की तैयारी कर, कराने के लिए इसमें हम सारी चीज़ें आपको बताएंगे। और आप सभी से निवेदन है कि आप लोगों को आपके जो भी, क्योंकि देखिए आपके प्रश्न तो ढेर सारे दिमाग में रहते हैं, लेकिन कहीं पे उसके जवाब नहीं मिलते हैं आपको। तो मैं कोशिश करता हूं कि आप सभी के सभी वीडियोस के अंडर जितने भी कमेंट आते हैं मैक्सिमम मैं रिप्लाई करने की कोशिश करता हूं, पॉजिटिव कमेंट जो रहते हैं उनको लिए। तो आप सभी के कमेंट्स इसमें आ, आ, कह सकता हूं कि यहाँ पे प्रस्तावित हैं, आप ज़रूर दें अपने पॉजिटिव कमेंट और मैं उनके जवाब देने की कोशिश करूँ। जो आपके मन में जितनी भी संक्रियाएँ, जो भी प्रश्न उठते हों, सबके उत्तर आपको मिलेंगे। तो देर न करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करिएगा, क्योंकि अब लगातार आपको BED एंट्रेंस की हम लोग पूरी प्रैक्टिस आपको, हम लोग क्या, मैं खुद अकेला बंदा हूँ और आप लोगों के सपोर्ट के बिना तो कुछ नहीं हूँ, तो आपकी सपोर्ट इसमें बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड है, बहुत ज़्यादा चाहिए इसमें।
तो चलिए पहले बातचीत करते हैं, एकदम बेसिक से बात करूँगा, एकदम बेसिक से, और इसके बाद जो आपके कमेंट आएंगे उन सारे कमेंटों को क्वेश्चन फॉर्मेट में बना के फिर इसके बाद एक वीडियो बनाऊंगा, ताकि आपके एक भी प्रश्न संशय के रूप में ना बचे आपके दिमाग में। तो इसी उम्मीद के साथ एक खुशी मन से आगे बढ़ने की कोशिश हम लोग करते हैं, एक उम्मीद जगाते हुए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। एक फॉर्मेट मैंने बनाया है मित्रों कि देखें कि कौन-कौन से प्रश्न मैंने, मुझे लगा कि जो इम्पोर्टेंस हो सकते हैं वो प्रश्न, वो मैंने आप लोगों के समक्ष रखने की कोशिश की है। एंड I hope कि आपको ये कुछ बेसिक आइडिया इन सब प्रश्नों से लगे। जैसे पहला है, मैंने लिखा है कि क्यों ज़रूरी है BED, BED ही क्यों ज़रूरी है, मैं क्यों करूं BED, सबसे पहला प्रश्न। मैं चाहता तो पहले मैं इसका सिलेबस डिस्कस कर लेता, आप लोगों से एग्ज़ाम पैटर्न डिस्कस कर लेता, कब है एंट्रेंस, कब क्या कैसे होगा, सारी चीज़ें मैं डिस्कस करता, लेकिन नहीं, मेजॉरिटी सेक्शन के पास सबसे बड़ा प्रश्न यही है मित्रों, क्योंकि मेरा वीडियो बनाने का ध्येय ये नहीं कि मैं व्यूज़ पा जाऊं और कई लोग देख लें और मैं वगैरह वगैरह जो भी लोगों के दिमाग में बनते हैं, मेरा वो नहीं, मैं यूथ को, इस कंट्री के समाज के युवा को मैं सर्व करना चाहता हूँ, उनकी मेहनत में उनका थोड़ा एक कदम उनको आगे बढ़ाने की कोशिश करना चाहता हूँ, हेल्प करना चाहता हूँ जिनको ज़रूरत है इस चीज़ की। तो सबसे पहला प्रश्न उठता है क्यों ज़रूरी है BED, ठीक है, ये मुझे लगा कि मैं इन सब प्रश्नों को उठाऊँ। दूसरा है BED करने से क्या लाभ होगा भैया, दूसरा प्रश्न यही आता है। पहले बात क्यों करूं, दूसरा करने से मुझे लाभ क्या होगा, क्योंकि लाभ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लोगों को जानना, और इसमें कोई हंसी मजाक वाली बात नहीं है। सब देखिए, कोई भी कोर्स करता है, चाहे मैं BED कर लूँ, चाहे मैं बीटीसी कर लूँ, चाहे मैं बीटेक कर लूँ, बीएससी कर लूँ, जो भी कर लूँ, तो सब अपने नीड के हिसाब से, अपने स्ट्रेंथ के हिसाब से उस फील्ड में जाने की कोशिश करते हैं जहाँ पे जल्दी से सेटल हो जाएं और जल्दी से अपना जो भी उनका निजी कार्य हो वो संपन्न करना शुरू कर दें, चाहे वो सर्व करने के लिए, चाहे अर्निंग के लिए, चाहे अपने फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, कई ढेर सारे आ जाते हैं, सबके अपने अपने रिकमेंडेशन, सबके अपने इंपॉर्टेंस होती है। थर्ड है सरकार क्या आ, सरकार का क्या कहना है इस पर, और पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो में ज़रूर बने रहिए। तो मैं एक एक प्रश्नों का जवाब दूंगा कि क्यों ज़रूरी है BED करना मित्रों, <clears throat> और इसी बार मैं क्यों इतना ज़्यादा एम्फेसाइज कर रहा हूँ आपको BED करने के लिए। पहला मैं बताता हूँ आपको इसका रीज़न, इसके बाद मैं पूरा ऑथेंटिक, देखिए बिना ऑथेंटिसिटी के मैं कोई चीज़ बात नहीं करता हूँ। वो अलग बात है कि आप लोग प्रश्न पूछते हैं कि सर आप अपनी तरफ से कोई प्रक्रिया दीजिए, कोई उत्तर दीजिए, तो वो अलग बात है, लेकिन पहले इंपॉर्टेंस है ऑथेंटिकेशन। तो क्यों ज़रूरी है BED, इसका उत्तर मैं देने की कोशिश करता हूँ आपको। देखिए, आपने एनटीटी किया, इसके बारे में मैंने बताया, या आपने बीटीसी किया, तो आप तो लिमिटेड हैं, ठीक है, लिमिट है आपके पास, कहाँ पे लिमिट एग्जिस्ट करती है, क्लास वन है यहाँ पे, और यहाँ पे क्लास फिफ्थ है, और बहुत ज़्यादा है तो यहाँ पे क्लास एट्थ है, ये प्रमोशन वाला है, सिक्स टू एट वाला है कंसिडरेबल, यहाँ पे मैं इसको कंसिडर अभी नहीं करता हूँ।
और अगर प्राइवेट सेक्टर में है, प्राइवेट स्कूल्स में है तो क्लास एट तक आप कंसिडर कर सकते हैं प्राइवेट में। तो अगर आपने बीटीसी किया है तो आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, BED किया है यहाँ तक एलिजिबल हैं, क्लास एट तक एलिजिबल हैं आप, ठीक है। नर्सरी किया है आपने, एनटीटी कोर्स किया है तो आप नर्सरी के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे लिमिटेशन है, बाउंडेशन है कि आप क्लास एट्थ के ऊपर नहीं जा सकते। उन मित्रों के लिए जिनके पास एलिजिबिलिटी है, इतने मतलब वो आ, कह सकता हूँ लग्जरियस हैं अपने नॉलेज के मामले में। लग्जरी हर जगह पैसे से नहीं काउंटेबल होती है, नॉलेज होती है। मैं यूज़ कर रहा हूँ नॉलेज के मामले में। अगर वो लग्जरियस हैं, उनके पास इतनी स्ट्रेंथ है कि वो यहाँ पे अपना टाइम वेस्ट ना करें और आगे चल के उनके पास जितनी नॉलेज है वो सोसाइटी को, यूथ को दें। तो उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है BED, क्योंकि BED से आप क्लास ट्वेल्थ तक के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, वन टू क्लास ट्वेल्थ, पहली बात। दूसरी बात, ट्वेल्थ तक के लिए कब एलिजिबल होंगे? जब आप पीजी किए रहेंगे टेन टू इलेवन ट्वेल्थ, तो वो अलग बात होने लगती है। फिर टेंथ तक के लिए आप यूजी हैं प्लस BED हैं, वो अलग अलग क्राइटेरिया हो जाती हैं। तो BED पहली स्टेप है आपको आगे बढ़ने की, अपनी एम को, अपने अपॉर्चुनिटी को, अपने गोल को अचीव करने की। आगे बढ़ते हैं। इसी बार 2019 में क्यों इम्पोर्टेंट है BED करना? क्यों? क्योंकि मित्रों, एक सेकंड मैं आपको पहले दिखा देता हूँ न्यूज़ को, फिर उसके बाद मैं बातचीत करता हूँ आपसे। तो देखिए, तो ये न्यूज़ है हमारे पास और ये टाइम्स ऑफ इंडिया से मैंने न्यूज़ की कटिंग ली है ऑनलाइन सोर्सेज से। यहाँ पे लिखा हुआ है कि four year BEd programme coming up from next year says HRD minister Prakash Javadekar. तो प्रकाश जावड़ेकर जी ने बोला है, अभी मैंने उनका ट्विटर हैंडल से भी जो ट्वीट लिया वो वहाँ से भी मैं उसको दिखाऊंगा आपको अभी, कि चार साल का हो जाएगा अगले साल से, यानी कि इस साल जो मित्र एडमिशन लेंगे उनके लिए बहुत सुनहरा मौका है कि वो दो साल में कंप्लीट कर लें अपना BED कोर्स। पहली बात इसमें लिखा कि here are a few things you need to know about the new integrated four year BEd programme to be introduced from next year as per announcement by HRD minister Prakash Javadekar. तो ये अब कुछ मित्र बोलेंगे अरे यार ये क्या बात कर रहा है, ये तो क्लास ट्वेल्थ के बाद ही होगा, चार साल का जो इसमें एजुकेशन फील्ड में आना चाहते हैं। तो बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं, मैं भी वही बोल रहा हूँ, मैं यहाँ नहीं बोल रहा हूँ कि आप ग्रेजुएट ग्रेजुएशन के बाद चार साल पर वेस्ट करेंगे, जी बिल्कुल नहीं, ट्वेल्थ के बाद ही आप इसमें इंटीग्रेट हो जाएंगे। लेकिन ये सुनहरा मौका आगे चल के इसमें भी चेंजेस आ सकते हैं कि इसके बाद भी आपको चार साल करना पड़े, जो भी होगा, लेकिन अभी आपके पास दो साल का मौका है, दो साल में आप कर सकते हैं अपना जो भी कार्य करना चाहते हैं। और इसके बाद इनका ट्वीट है, देखिए यहाँ पे आठ फरवरी का है, यानी कि आज दस है, तो दो दिन पहले की ही है यहाँ पे इनकी बातचीत हुई है। ये प्रकाश जावड़ेकर जी आप जानते हैं, ह्यूमन एच आर डी मिनिस्टर हैं हमारे।
तो यहाँ पे इनका ट्वीट है, एक सेकंड मैं दिखाता हूँ आपको इनका ट्वीट। तो इनको इन देखिए इनके ट्विटर हैंडल से है सात फेब 2019, तो ऑथेंटिकेशन के सबसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है मेरे लिए। सात फेब 2019 को है, सात फरवरी का है। इन्होंने लिखा है teachers should be passionate about their professions, teachers are sculptures of the future of the country. ठीक है, तो ये तो बहुत बड़ी बात कही है उन्होंने कि टीचर्स के बारे में। यहाँ पे देखिए इनका है कि teaching should become a profession of a choice but not a profession of a leftover. That is why we are introducing 4 year integrated BEd course in the coming academic year. ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्होंने अनाउंसमेंट की है कि टीचर्स लोग टीचिंग फील्ड में इसलिए आते हैं, कहीं भी ऑप्शंस नहीं बचता है, लेकिन जो माइंड से ब्रिलियंट होते हैं वो लास्ट ऑप्शन इसको समझते हैं। तो यहाँ पे चेंजेस आएंगे आपकी सैलरी। देखिए सबसे बड़ा इन्होंने दो पॉइंट अभी मैं दिखाऊंगा, दो पॉइंट इन्होंने फोकस किया है, सैलरी को लेके और बेसिक एजुकेशन में टीचिंग को लेकर, टीचर्स की नीड को लेकर, टीचर्स की जो अनएम्प्लॉयबिलिटी है वहाँ पे कमी है आपके सेक्टर्स में, टीचिंग सेक्टर्स में, उसको लेकर इन्होंने दो चीज़ पे सबसे ज़्यादा फोकस किया हुआ है। तो इन सारी चीज़ों पे चर्चा करेंगे। चलिए एक के बाद एक प्रश्नों को शुरू करते हैं। अब ज़्यादा बड़ा ना वीडियो बनाते हुए मैं कहूँगा कि शॉर्ट वीडियो में मैं आपको सारी नीड दे दूँ। इसके बाद मैं लगातार आपको इसके बाद सिलेबस का इंट्रोडक्शन करूँगा, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ कराती हैं, क्या रैंक होती है, कितने रैंक पे गवर्नमेंट कॉलेज मिलते हैं। आपके बहुत ढेर सारे प्रश्न होंगे, लेकिन फिर भी उम्मीद करता हूँ कि आप पॉजिटिव कमेंट करेंगे जो आपको प्रश्नों को जानना है। तो मैं इस पर आपके कमेंट के उत्तर में ही जवाब एक वीडियो में बनाऊँगा जल्दी ही। तो यहाँ पे लिखा है the government is introducing a 4 year integrated BEd program from the next year onward with an aim to improve the quality of teacher and teaching. तो ये वही है, क्वालिटी चेंज करने के लिए सारी बातें हैं, क्वालिटी एजुकेशन की बात ये है। तो अभी मैं दिखाता हूँ कि कौन-कौन यूनिवर्सिटीज़ इसमें पार्टिसिपेट करती हैं, एक झलक आप देख लीजिए। उसके बाद मैं तो अगले वीडियोस में सारी के बारे में डिटेलिंग चर्चा करूँगा ही। और यहाँ पे वही है, मैं बता दूँ न्यू दिल्ली की कि यूपी बीएड का जो रहता है इसलिए इम्पोर्टेंट है कि अभी तक बस बीटीसी वाले ही प्राइमरी में एलिजिबल थे, लेकिन अब बीएड वालों को भी शामिल कर दिया गया, तो आपके लिए बहुत लंबा अब गवर्नमेंट सेक्टर में जाने के लिए बहुत इसको बढ़ गया है। अब वन टू एट तक के लिए तो आप एलिजिबल हो ही गए गवर्नमेंट में, वन टू फिफ्थ के लिए माफ़ करिएगा एलिजिबल है। पहले सिक्स टू एट के लिए तो आप लोग एलिजिबल थे ही बीएड वाले जो मित्र हैं, तो बीएड के लिए वन टू फिफ्थ के लिए एलिजिबिलिटी आ चुकी है, क्योंकि एनसीटी की गाइडलाइन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बारे में बात हो रही है। यहाँ पे इसी बारे में कि earlier only the BTC degree holders were allowed to teach primary school children, now the National Council for Teacher Education that is NCTE has given the permission to BEd degree holders to teach in primary schools. ये ऑफिशियल वेबसाइट से इनकी बातचीत है। तो ये बहुत ज़्यादा, ये देखिए प्रश्न है आपके, जो जो मैंने प्रश्न अपने से सोचे हैं, इसके अलावा आपके कई प्रश्न हो सकते हैं, तो वो बिल्कुल कमेंट करिएगा कि बीएड ही करना क्यों ज़रूरी है, ये आपने समझ लिया है।
बाकी इसमें बहुत ढेर सारी चीज़ें हैं एडवर्टीज़मेंट देखिए मैंने इस बारे में बताया था आपको कि कहाँ से एग्ज़ाम, मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने न्यूज़ जब दिया था मॉर्निंग का, तो मैंने उसमें बताया था कि 11 फेब से ही आपका शायद फॉर्म फिलअप का आ जाएगा, जिसके बारे में मैं फिर से दोबारा आपको बताऊंगा। आज 10 तो तारीख तो है ही। This year the responsibility to hold UP BEd examination was given to Mahatma Jyotiba Phule Rohilkhand University Bareilly. ये तो मैंने आपको बताया था कि रुहेलखंड यूनिवर्सिटी का 11 तारीख से इसका कंडक्शन का सारा आ जाएगा आपको फॉर्म फिलअप का। From BEd joint entrance examination to the counselling will be done from MJF Rohilkhand University. Event date publishing on पच्चीस तारीख से आपका ये तो मैंने दे दिया, पच्चीस तारीख को जो ये पब्लिश कर दिया उन्होंने अपने न्यूज़पेपर के माध्यम से रुहेलखंड यूनिवर्सिटी ने। और रजिस्ट्रेशन के लिए उन्होंने बताया है कि फर्स्ट वीक फरवरी 2019 टू मार्च 2019 last date to submit final, ये सारी चीज़ें हैं कि कब हो गई, तो मैं अभी बताऊंगा आपको सारी डिटेल में कि कब से फॉर्म फिलअप होंगी। एग्ज़ाम देखिए, एग्ज़ाम का सबसे इम्पोर्टेंट है कि लास्ट में, अप्रैल के लास्ट में जो आपका संडे पड़ता है लास्ट वीक में, उस पर शायद एग्ज़ाम मोस्ट प्रोबेबल है। तो आपके पास लगभग दो महीने हैं, दो महीने में मैक्सिमम पूरी स्ट्रेंथ के साथ हम लोग तैयारी करेंगे, पूरा फोकस्ड होकर। मैं अभी इसके बाद आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा, क्या सिलेबस पैटर्न है, किस वे से एग्ज़ाम, कौन कौन से डिग्री कोर्सेज वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं, सारी चीज़ें इसके बाद। तो आप प्रश्न ज़रूर अपने पूछिएगा। और कौन कौन से यूनिवर्सिटीज़ इसमें है कि झलक बता देता हूँ, फिर मैं अच्छे से डिस्कस करूँगा। ये तो मेन है ही कंडक्शन यूनिवर्सिटी रुहेलखंड बरेली, फिर doctor Bhimrao Ambedkar university Agra, Lucknow university Ram Manohar Lohia, Chaudhary Charan Singh और बुंदेलखंड, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ जो है आपका वाराणसी का। इसके अलावा आपका संपूर्णानंद संस्कृत यूनिवर्सिटी है, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल, दीनदयाल, छत्रपति शाहू जी महाराज, कानपुर, आपका इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी इम्पोर्टेंस है आपका, यहाँ पे देख लीजिए। और कई यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके बारे में आप लोग देख सकते हैं। बाकी इसके अलावा मैं अलग से वीडियोस में बात करूँगा। तो प्लीज़ अपने कमेंट ज़रूर दें और एक जगह स्टे होके कोर्ट के अपडेट के लिए प्लीज़ आप लोग, आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन है कि एक जगह स्टे मत रहिए मित्रों। आपके पास कैपेबिलिटी है, आप जानते हैं, लेकिन आप वेस्ट मत करिए। ये मेरा आप लोगों से हाथ जोड़कर तहे दिल से निवेदन है, टाइम वेस्ट मत करिए मित्रों, क्योंकि यूथ के पास जितना टाइम को यूटिलाइज़ करने का मौका है वो और किसी के पास नहीं है। तो अगर आप यूथ हैं, अपने आप को समझते हैं कि आपके पास स्ट्रेंथ है मित्रों, तो ज़रूर इसको फॉलोअप करिए। और आपसे निवेदन है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को, जिन मित्रों को इसकी नीड है वो इसको फुलफिल करें। और लगातार आप अपने प्रश्न ज़रूर कमेंट करिएगा, ताकि BED एंट्रेंस से रिलेटेड फिर अगली वीडियोस में उसको समअप करके आपके कमेंट्स को उसमें ज़रूर शामिल करके आपके जवाब दूँ। तो ऐसे बने रहिए, अपना प्यार देते रहिए, मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करते रहिए और बने रहिए हमारे साथ। Stay tune on Rai Educational, stay blessed and stay motivated. God bless you all. Thank you so much.